तो सेकंड ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट अपन ले रहे हैं compound_microscope। तो जैसे आपने इससे पहले जो टॉपिक स्टडी करा है हमारा, वो टॉपिक क्या था? simple microscope, ठीक है। simple microscope एक मैग्नीफाइंग ग्लास की तरह वर्क करता है। तो मैग्नीफाइंग ग्लास का ही पर्पस यही होता है कि जो भी ऑब्जेक्ट है उसको, उसकी इमेज आप मैग्नीफाइड, यानी उस ऑब्जेक्ट को आप मैग्नीफाइड करके देख सको। तो और वैसे कहा जाए तो जो आपका जो लेंस है, मैग्नीफाइंग ग्लास जिस जो होता है, कॉन्वेक्स लेंस जो होता है, वो क्या करता है, इमेज जो बनाता है मैग्नीफाइड इमेज बना देता है। पर अगर आपको पर्टिकुलर लिमिट से ज्यादा मैग्नीफाइंग इमेज चाहिए, ठीक है, और टू एक्स थ्री एक्स चाहिए और डबल ट्रिपल उसका मैग्नीफाइड करना है आपको, ठीक है, तो उस केस में फिर आपको क्या करना पड़ेगा, compound_microscope यूज करना पड़ेगा। क्या यूज करना पड़ेगा? compound_microscope। अब जो compound_microscope है उसमें कुछ पॉइंट्स आपको अच्छे से याद रखने हैं कि it is an optical device use to see magnified image of any object, ठीक है, और it has two converging lenses of short focal length. दो कन्वर्जिंग लेंसेज लगे होते हैं, यानी कि कॉन्वेक्स लेंस लगे होते हैं। और पहला जो लेंस होता है जो ऑब्जेक्ट की तरफ होता है, क्या होता है, एक ट्यूब होती है, एडजस्टेबल ट्यूब, स्लाइड हो सकती है वो, उसके एंड्स पर ये दोनों लेंस लगे होते हैं। तो जो जो कॉन्वेक्स लेंस ऑब्जेक्ट की तरफ होता है, जिनकी ऑब्जेक्ट से रेज आएगी वो जिसमें इंटर होगी, तो ऑब्जेक्ट की तरफ जो रे होगा, ऑब्जेक्ट की तरफ जो लेंस होगा कॉन्वेक्स लेंस, उसको तो बोलते हैं ऑब्जेक्टिव, ठीक है। और ऐसे ही एक होता है आई पीस। आई पीस का होता है जो आँख की तरफ होता है, जो आई जहाँ से अपन विजुअलाइज कर रहे हैं, आई की तरफ जो वाला कॉन्वेक्स लेंस लगा होता है उसको बोलते हैं आई पीस, ठीक है। और जैसा मैंने आपको बताया एक ट्यूब होती है, ठीक है, उस ट्यूब के उसमें ये compound_microscope दोनों ये जो है लेंसेज लगे होते हैं, ठीक है। अब इसमें भी वही दो केसेस हमको स्टडी करने हैं। पहला केस तो यही स्टडी करना है कि if the image formed is at least distance of distinct vision, जो कि अपना केस वन है। क्या है? केस वन, ठीक है, केस वन स्टडी कर रहे हैं और मैग्निफिकेशन फाइंड आउट करना है हमें। तो केस वन यह है कि when final image, when final image formed at, when final image formed at least, least distance of, least distance of distinct vision, distinct vision, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो इसका वही रे डायग्राम हम ड्रॉ करके देखते हैं कि रे डायग्राम किस तरीके का बनता है, ठीक है। और रे डायग्राम के बाद फिर magnification formulae देखेंगे और मैग्निफिकेशन फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम यही करते हैं कि हमारा क्या बनाते हैं, ऑब्जेक्टिव, यानी कि ऑब्जेक्टिव लेंस बनाते हैं। तो ऑब्जेक्टिव बनाया हमने, ये ऑब्जेक्टिव है।
ठीक है, ऑब्जेक्टिव बनाया हमने, ऑब्जेक्टिव के ऑप्टिकल सेंटर को ओ से रिप्रेजेंट कर दिया। ओ से रिप्रेजेंट करने के बाद हम क्या करते हैं, अपने ऑब्जेक्ट को प्लेस करते हैं। ये ऑब्जेक्ट हमने प्लेस करा, ठीक है। अब ऑब्जेक्ट जो हमने प्लेस करा है, ध्यान रखना ये हम यहाँ पर ले रहे हैं focal length of objective. Objective जो लेंस है उसकी फोकल लेंथ हमने यहाँ पर ली, ठीक है। इसको ए बी से डिनोट कर दिया, ये ए बी से डिनोट कर दिया हमने, ये ए बी हो गया, ठीक है। अब इसे इमेज फॉर्मेशन करते हैं। इमेज फॉर्मेशन वही रेस, दो रेस की जरूरत पड़ेगी आपको, तो एक रे तो ये ले लो parallel to principal axis, parallel to principal axis है तो आप इस तरह से इसको, ये आपने मान लो ये रे बन गई आपकी, ये रिफ्लेक्टेड रे मिल गई, तो ये पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस है, ये चली गई यहाँ पे, ठीक है, है ना। और ये पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आई है ना, तो पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस है, तो ये जो डिस्टेंस होगी हमारी, ये डिस्टेंस हम देंगे, ये क्या होगी, इसकी फोकल लेंथ हो जाएगी ऑब्जेक्टिव की, जो है हमारा ऑब्जेक्टिव जो लेंस है उसकी फोकल लेंथ हो जाएगी ना, तो ठीक है भाई, समझ में आ रहा है, ये फोकल लेंथ हो गई। ऐसे ही यहाँ पर क्यों, अरे भाई पहला लेंस होना है ना, कॉन्वेक्स लेंस है ना, पैरेलल टू रूल नहीं पता क्या, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आ रही है तो फोकस से होकर जाएगी ना फिर।
सर नहीं आ रहा सर। सर हाँ सर। नहीं नहीं नहीं, वो नहीं कह रहा सर मैं, मतलब सर इसके अंदर दो कन्वर्जिंग लेंस है ना, तो मतलब अभी ये एक लेंस हुआ इसका ऑब्जेक्टिव वाला।
हाँ तो एक एक करके तो बनाओगे, एक एक करके तो बनाओगे, दोनों कैसे करोगे एक एक कर।
अच्छा सर, पर अपन ने जब पहले लीस्ट डिस्ट्रिक्ट ऑफ विजन वाला इमेज बनाया था ना, तब अपन ने इस ऑब्जेक्ट को फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में रखा था।
अरे तो फिर तो इसी से ही वर्चुअल बन जाएगी ना। अभी देखो देख, देखना अभी क्या होगा, वन बाय वन देखते जाओ, इसे समझा रहा हूँ इसे समझते जाओ।
हाँ हाँ।
ये कौन, अरे देखो तो सही, एक मिनट देखो, जस्ट फोकस के इधर रखा हुआ है, एक मिनट देखना, मैं पूरा पर्पस समझाऊँगा आपको क्या कर क्या रहे हैं अपन।
हाँ मतलब ये याद रखना पड़ेगा ना सर, किसे फोकस के पीछे रखना है।
आपने फोकस के इधर रख दिया तो ये तो इसी साइड इमेज बन जाएगी ना। अपन के पास दूसरा भी तो लेंस है, आई पीस भी तो है, उस आई पीस के लिए अपन एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहे हैं, वो ऑब्जेक्ट कौन क्रिएट करेगा, जो इसकी इमेज होगी। ये जो आपका लेंस है ना, ऑब्जेक्टिव लेंस, ऑब्जेक्टिव लेंस जो इमेज बनाएगा वो किसके लिए, वो काम करेगी किसके लिए, जो आपका आई पीस है उसके लिए काम करेगी एज ऑब्जेक्ट। अब देखो आपने अगर फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में ऑब्जेक्ट रख दिया तो इमेज कैसी बनती है, जरा बताओ मुझे, कैसी इमेज बनती है। अगर आपने फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में ऑब्जेक्ट रखा हुआ है कॉन्वेक्स लेंस के केस में, तो इमेज जो रियल इन्वर्टेड और इनलार्ज होती है कि नहीं होती है, बताओ, होती है।
हाँ सर।
तो ये जो पहला लेंस है, पहले तो ये आपको, ये आपको देखो इस तरह से, ये आप देखो, ये थोड़ा अपन को
थोड़ा सर हाथ से ही बना लो सर, क्योंकि ये तो बाहर जा रहा है।
हाँ वो बाहर चला जाएगा, करते हैं एडजस्ट कर लेंगे उसको, इस वाली रे को एडजस्ट कर देते हैं। ठीक है, तो देखना अभी इससे अपन बना रहे हैं, जैसे मान लो इसका फोकस ये ले लिया अपन ने, है ना, तो पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस है ना, तो आप ये रे पास करोगे इधर से, देखो ये रे पास करिए अपन ने यहाँ से, ये पास कर, तो इसने मान लो यहाँ पे कहीं इसको ये कट करा, तो आप देखो समझने की कोशिश करो कि पहले तो एक ही था वही मैग्नीफाइड कर रहा था, अभी देखो इस केस में क्या हुआ, ये मैग्निफिकेशन मिला नहीं मिला अपन को, पहला जो लेंस है उससे मैग्निफिकेशन मिल गया ना, है ना। देखो आपका ऑब्जेक्ट पहले क्या था, ये एच से रिप्रेजेंट कर देता हूँ, ये एच ये ए बी था। अभी देखो आपको जो यहाँ पर जो इससे इमेज बनी है, ये इमेज कैसी बनी, ये इमेज बनी, और ये इमेज को मैं कर देता हूँ ए डैश बी डैश, क्या कर देते हैं इसको, ए डैश और बी डैश कर देते हैं, ठीक है, और ए डैश बी डैश और इसको रिप्रेजेंट करता हूँ एच एच।
अच्छा अब ये बनेगी सर फोकस और उसके बीच में।
अब इससे, अब इससे अपन बनाएंगे, अब इसके ये वर्क करेगा एज अ, ये वर्क करेगा as a object for the eye piece.
हाँ
तो अब अपन को एक और लेंस बनाना है यहाँ पर जो कि आई पीस होगा, ठीक है, तो उसका एपरेचर थोड़ा सा क्या होगा, ज्यादा होगा, ठीक है। और आप खुद भी इसी तरह से प्रैक्टिस करना है इसको बनाने की, है ना, तो थोड़ी सी प्रैक्टिस तो लगेगी। अब, अब क्या है, अब क्या होना चाहिए, जो आपकी ये इमेज बनी है, ये, ये, ये जो फर्स्ट लेंस से आपके ऑब्जेक्टिव ने जो आपकी इमेज बनाई है, ये कहाँ पर बननी चाहिए बोलो?
सर, ये ऑप्टिकल और एफ के बीच में होनी चाहिए, तब वर्चुअल बन जाएगी डी पे।
ये हाँ, जब वर्चुअल बनेगी तो ये जो है ना, ये जो अपना आई पीस है, ये क्या है, आई पीस है। आई पीस की फोकल लेंथ एफ ही ले लेते हैं, तो आई पीस का ऑप्टिकल सेंटर मैं ई से डिनोट कर देता हूँ। किससे डिनोट करता हूँ, ई से। अब देखो ये जो, ये जो ऑब्जेक्ट बना है ना आपका ए डैश, तो एक मैग्निफिकेशन तो ये हो गया, ये तो किसने मैग्निफिकेशन कर दिया आपका, इस आई ऑब्जेक्टिव लेंस ने मैग्निफिकेशन कर दिया। अब ये आई पीस भी मैग्निफिकेशन करेगा, है कि नहीं? तो आप इससे बना लो इमेज। जैसे अब ये कहाँ आना चाहिए, इसकी, इसकी जो फोकल लेंथ है ना, उस इसका जो फोकस है उसके बीच ऑप्टिकल सेंटर और फोकल के बीच में आना चाहिए। तो ये मान लो ये फो-, ये एफ ई से मैंने क्या बताया है, एफ ई जो है वो फो-, फोकस है किसका, आई पीस का फोकस है। तो इससे जो इमेज बनेगी वो कैसी बनेगी बोलो, कैसी इमेज बनेगी, ये पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आ गई, हाँ वर्चुअल बनेगी।
वर्चुअल
और जैसे मान लो ये इसका हो गया आपका, ये आपने ब-, आ, इसका फोकस है आई पीस, तो ये इधर चली जाएगी रे, ठीक है। और एक रे कैसे पास करा दोगे, एक रे आप पास करा दोगे इसके, इससे ये पास करा दिया, ठीक है, ये इससे पास करा दिया। अब ये दोनों रे जो है इमेज फॉर्म करेगी। अब इमेज फॉर्म करेगी तो देखो इसकी इमेज कहाँ फॉर्म होगी, तो ये अल्टीमेटली फाइनल इमेज <laughs> तो वही पहले भी ऐसी दिक्कत आई थी, पहले भी ऐसे, तो यानी इसको आप जैसे अभी मैं कुछ एनी हाउ इसको
स्क्रीन के बाहर। फोकस को थोड़ा टेढ़ा कर दो ना सर आप।
अ, वो तो आपके हिसाब से आप चेंज कर ही सकते हो।
एनी how इसको, हाँ एनी हाउ चलो एडजस्ट कर देता हूँ मैं इसको। तो जैसे ये आपका ये है इधर से और ये आपने मिलाई, ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि
नहीं सर, आप फोकस को और ज्यादा टेढ़ा कर दो आप, ताकि आपको और ज्यादा कम मोड़ना पड़ेगा इसे।
ऐसे करके आप और नीचे चला जाएगा वो,
फोकस को नहीं, फोकस को राइट साइड पे आप थोड़ा सा आगे कर दो।
हाँ तो भी एडजस्ट हो जाएगा। चलो कर देते हैं, क्योंकि ये अंदाजे से बन रहे हैं ना ये, इसे थोड़ा यूँ कह रहा हूँ इधर आगे कर दूं,
हाँ वही सर। हाँ तो एंगल टेढ़ा हो जाएगा ना।
हाँ चलो ये एफ ही कर दिया अपन ने, है ना, और इसको मिला लेते हैं। समझ में तो आई नहीं बात, ये बताओ आप तो। और अभी अपन है ना, और अभी देखो इमेज भी फॉर्म कर देंगे अपन।
हाँ सर आ गया।
तो ये करा आपने ये, ठीक है। अब इसको एक्सटेंड कर देते हैं अपन, आप एक्सटेंड कर दो इसको, एक्सटेंड करके इसकी इमेज फॉर्म कर देते हैं, फिर जाएगा, हाथ से ही करना पड़ेगा उसको, तो फर्क नहीं पड़ा, कोई बात नहीं, अपना काम हो जाएगा।
अच्छी बनाना पड़ेगा, इतना फर्क नहीं पड़ा।
तो ऐसे आप इसको एक्सटेंड करोगे बैकवर्ड डायरेक्शन में, इसे आपने एक्सटेंड करा, ऐसे इसको भी एक्सटेंड कर लेना, ठीक है। तो ये फाइनल इमेज आपके पास बन जाएगी और आप क्लियरली देख सकते हैं कि पहले से ज्यादा मैग्निफिकेशन आपको मिलेगा, ठीक है। ये फाइनल इमेज आपकी बन गई, ठीक है। और इस फाइनल इमेज को अपन नेम कर देते हैं, है ना, A dash B dash, A double dash, है ना। ये इमेज बन रही है आपकी, इसको करते हैं ए डबल डैश और ये हो जाएगा बी डबल डैश हो जाएगा, और इसको करते हैं एच डबल डैश। तो ये इसका रे डायग्राम है। आया समझ में? जो फाइनल इमेज आपकी बन रही हो किसी बन रही है, वर्चुअल बन रही है, वर्चुअल इरेक्ट, ध्यान रखना। तो देखो आप मैग्निफिकेशन दो मिल रहे हैं आपको, एक मैग्निफिकेशन तो ऑब्जेक्टिव से मिल रहा है और दूसरा मैग्निफिकेशन आपको किससे मिल रहा है, आई पीस से मिल रहा है। ये वाला क्या आई की तरफ जो होता है उसको आई पीस कहते हैं, ठीक है, और ऑब्जेक्ट की तरफ होता है उसको ऑब्जेक्टिव कहते हैं, है ना। अभी हमें क्या फाइंड आउट करना है इसमें, हमें फाइंड आउट करना है मैग्निफिकेशन, टोटल मैग्निफिकेशन कितनी होगी दोनों की वजह से, टोटल मैग्निफिकेशन फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला इस केस में क्या लगेगा आप?
सर तो वो जो और ज्यादा मैग्नीफाई करना होता होगा तो वो मल्टीपल कॉन्वेक्स इस तरह से लगाते होंगे कि ये ऐसे बढ़ जाए, ऐसा।
हाँ वो तो फिर एडजस्ट कर सकते हैं ना उसको, इसी को आप फोकल लेंथ एडजस्ट करेंगे, है ना, मिल रहा है ना, ये देखो एक्सटेंस मिल रहा है, और फिर फॉर्मूला भी आ जाएगा अपने पास, फॉर्मूला भी निकाल लेंगे, ठीक है।
हाँ सर। सर टेलीस्कोप में कौन सा लेंस लगा रहता है?
यहाँ तक टेलीस्कोप तो रिफ्रैक्टिंग है ना, उसमें भी कॉन्वेक्स लेंस ही लगे हुए हैं।
हाँ।
टेलीस्कोप में भी जो है आपके कॉन्वेक्स लेंस ही है, ठीक है। तो अभी देखो आप, ये बना आपके पास, ये इस तरह से ये रे डायग्राम हो गया। अब आप क्लियरली देख सकते हो इसमें कि जो अल्टीमेटली फाइनल इमेज है वो कितनी हाईली मैग्नीफाइड हो गई है, है ना। तो मैग्निफिकेशन आपका ऑब्जेक्टिव लेंस से भी हुआ है और आई पीस से भी हुआ है। तो हमें यहाँ मैग्निफिकेशन का मैग्निफिकेशन फाइंड आउट करना है। तो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला हम देखते हैं। तो फॉर्मूला वही है कि भाई एंगल, फॉर्मूला वही है जो हम अभी तक लगा रहे हैं कि angle subtended by, angle subtended by final image, subtended by final image on eye when, when it is, when it is formed, when it is formed at least distance of, least distance of distinct vision, distinct vision, ठीक है। तो ये फॉर्मूला है हमारे पास, angle subtended by final image on eye when it is formed at least distance of distinct vision divide by, divide by angle, angle subtended, ठीक है, angle subtended by object, ठीक है, एंगल सबटेंडेड बाय ऑब्जेक्ट। इस वाले केस में भी जैसे अपन ये simple microscope कर रहे हैं ना, ये वाला केस ले रहे हैं अपन, तो इसमें जो रेशियो है वो किसका है, angle subtended by final image, ठीक है, on the eye divide by when both are at least distance of distinct vision. दोनों वही केस है जो आपने पहले किया हुआ है। So angle subtended by object on eye, on eye when, when it is, when it is at least distance of, least distance of, least distance of distinct vision, distinct vision, ठीक है।
at least
तो ये formulae तो आपको लर्न करने पड़ेंगे यहाँ से। तो ये फॉर्मूला हमारे पास आया मैग्निफिकेशन का, ये फॉर्मूला है, ठीक है। तो आप देखें कि कितने एंगल सबटेंड कर रहे हैं यहाँ पर, वो एंगल देखते हैं। ये सबसे पहले तो इसी को देख लेते हैं। तो ये एंगल देखो, ये कितना एंगल आ रहा है इसका यहाँ पर, ये एंगल कितना है, अल्फा है ना, इस एंगल को भी अपन अल्फा ले लेते हैं। अब देखो फाइनल इमेज कितना एंगल सबटेंड कर रही है, तो फाइनल इमेज थोड़ा आप इसको अच्छे से बना लेना, ये एंगल आएगा बीटा, ठीक है, कितना एंगल आएगा बीटा। तो ये जो बीटा एंगल है, ये बीटा तो यहाँ से आ गया, अल्फा यहाँ से आ गया आपके पास। तो देखो यहाँ लगाते हैं अपन फॉर्मूला, है ना। तो जैसे अगर मैं टेन अल्फा निकालना चाहूँ, जैसे अपने क्या है कि जब ऑब्जेक्ट जो है ना वो कहाँ है, least distance of distinct vision पर है, तो least distance of distinct vision पर जरा देखें अपन, मान लो ये ऑब्जेक्ट है, ये रहा ऑब्जेक्ट, और इस ऑब्जेक्ट को मैं कर दूं ए बी, ये कर दिया ऑब्जेक्ट को ए बी, और ये एच कर दूं, और ये least distance of distinct vision पर है, तो मतलब यहाँ डी आ जाएगा, ये डी आ गया, ठीक है। अब ये कितना एंगल सबटेंड कर रहा है, ये एंगल यहाँ पर निकाल लेंगे अपन, तो ये एंगल कितना सबटेंड कर रहा है, अल्फा सबटेंड कर रहा है। तो यहाँ से आप टेन अल्फा निकालेंगे तो tan alpha is equal to क्या आएगा, परपेंडिकुलर बाय बेस, तो एच बाय डी आ जाएगा, यानी अल्फा इज इक्वल टू क्या आ गया आपका, एच बाय डी आ गया। आई नहीं आई बात समझ में? तो ये तो एक बात समझ में आई आपको, है ना। अब देखो यहाँ पर देखो आप, ये ट्राइंगल दिख रहा है आपको, ई ए डैश, ये दिख रहा है आपको A dash E B dash, है ना। हम कहें कि भाई in triangle, in triangle A dash E B dash, A dash E B dash लेते हैं, तो इसमें टेन बीटा ले लेते हैं। तो टेन बीटा अगर अपन निकालें इसमें तो परपेंडिकुलर बाय बेस आएगा, यानी A dash B dash divide by E B dash आ जाएगा, है क्या नहीं। मैं कर सकता हूँ भाई A dash B dash divide by E B dash, है ना। अब देखो आप, जो ए डैश बी डैश हो तो क्या एच डैश है, तो इसको मैं एच डैश कर देता हूँ। ए डैश बी डैश क्या एच डैश है, तो इसको तो एच डैश कर देता हूँ, तो एच डैश कर दिया। Divide by E B dash क्या है, तो ई बी डैश क्या होगा बोलो, ई बी डैश क्या है, अगर ये डिस्टेंस में लेना चाहो, ई बी डैश क्या है, ये तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हो गई ना, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हो गई आई पीस के लिए, नहीं हुई क्या, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है ना भाई आई पीस के लिए। इसको क्या कर सकता हूँ, यू ई कर देता हूँ मैं, तो यू ई कर दिया मैंने, समझ रहे हो बात को। तो यहाँ पर आप देखो ई बी डैश जो होगा, ई बी डैश क्या आ जाएगा, यू ई आ जाएगा, ये यू ई आ गया यहाँ पे, ठीक है। तो बीटा इज इक्वल टू आपके पास क्या आ गया, H dash, H dash divide by ये यू ई आ गया, है ना। तो वही alpha and beta, alpha beta are, alpha beta are small angles, alpha beta क्या है, स्मॉल एंगल्स। तो यहाँ पर अगर अपन एम निकालना चाहे तो एम इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, बीटा बाय अल्फा आ जाएगा। <clears throat> एम अगर अपन यहाँ पर निकालना चाहे तो एम इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, बीटा बाय अल्फा। तो बीटा बाय अल्फा करके देखो आप कितना आ रहा है, तो देखो ये हो जाएगा बीटा आपके पास आ गया H dash, H dash divide by U E, है ना, इनटू, और अल्फा देखो आप, अल्फा क्या है, अल्फा आ रहा है आपका एच डिवाइड बाय डी, तो इसको कर दो एच डिवाइड बाय डी, है ना। आगे आप देखें इसको ऐसे कर सकते हैं H dash divide by H और इनटू कर सकते हैं D divide by U E. आ रही है समझ में, H dash divide by H into D divide by U E. अब देखो ये जो फॉर्मूला है, अगर मैं कहूँ कि फोर, यहाँ पर अपन करें कि फोर,
सर इसमें टेन अल्फा में डी क्यों आया एच बाय डी में?
अपन ने डी पे थोड़ी लिया था उसको।
डी तो है ये, डी तो है। अरे लिया नहीं है, लिया नहीं है हमने, क्या किससे कंपेयरिंग, हाँ याद रखो आप, ठीक है।
ऑब्जेक्ट तो अच्छा सॉरी सॉरी formula हाँ हाँ सॉरी हाँ।
तो फॉर ऑब्जेक्टिव लेंस, जो ऑब्जेक्टिव लेंस है उसके लिए लिख रहे हैं फॉर ऑब्जेक्टिव लेंस। तो ऑब्जेक्टिव लेंस देखो आप, सिंपल आप कॉन्वेक्स लेंस का केस याद रखो। कॉन्वेक्स लेंस का केस है, केस है ना, ये कॉन्वेक्स लेंस बना हुआ है। अगर मैं मैग्निफिकेशन निकालना चाहूँ तो मैग्निफिकेशन क्या होगा इसको, इस वाले अपने ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए? Size of image divide by size of object होता है कि नहीं होता बोलो? Size of image divide by size of object होता है ना।
हाँ सर होता है।
अब मान लो कि ये जो डिस्टेंस है ये क्या है, यू ई है, यू ओ, ठीक है। ऑब्जेक्टिव जो लेंस था, ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए ये आपका ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हो गया, ठीक है। अब ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए मैं इमेज डिस्टेंस की बात करूं तो ये वी ओ हो जाएगा, ये वी ओ आ गया आपके पास, ये यहाँ बन रही है ना इसकी इमेज, ये आ गया। आई बात समझ में नहीं आई? क्लियर है, आ रहा है समझ में? तो अगर इस ये जो ऑब्जेक्टिव लेंस है, इस ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए डायरेक्ट मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला लिखा जाए ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए, तो क्या आएगा?
हाँ सर।
Size of image divide by size of object आएगा नहीं आएगा? आएगा ना। और फिर क्या आता है, फिर क्या आता है? Image distance divide by object distance, तो इमेज डिस्टेंस आ गया डिवाइड बाय ऑब्जेक्ट डिस्टेंस आ गया।
हाँ sir.
आया समझ में? तो यहाँ आप इस फॉर्मूले पे आप ध्यान दो, इसको अगर मैं फर्स्ट इक्वेशन कर दूं, ये फर्स्ट इक्वेशन कर दूं मैं यहाँ पर, तो from equation one, from equation one, तो इक्वेशन, हाँ इक्वेशन वन में, इक्वेशन वन में एक तो ये ध्यान रखना कि जो एच डैश अपॉन एच है, इक्वेशन वन को चलो मैं बाद में एक साथ ही कर दूंगा चेंज।
Yes sir. V naught upon U naught into D by U mu E.
आप ये ध्यान रखो कि अब एम की वैल्यू आपके पास क्या आ गई, एम की यानी एम ओ की वैल्यू क्या आ गई, एच डैश बाय एच, यानी कि ये जो वैल्यू है ये एच डैश बाय एच है, ये तो एम ओ हो गया आपका, है कि नहीं हो गया ना। तो ये सेकंड इक्वेशन, इसको मैं सेकंड इक्वेशन कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ फोर, फोर आई पीस, जो आई पीस है उसकी बात कर रहा हूँ, फोर आई पीस। तो आई पीस के लिए देखो, आई पीस के लिए अगर अपन लेंस फॉर्मूला लगाएं, आई पीस जो है या लेंस फॉर्मूला क्या लगाना है, जो आई पीस होता है, आई पीस जो होता है वो वर्क करता है एज अ मैग्नीफाइंग, कैसे वर्क करता है, एज अ मैग्नीफाइंग ग्लास, कैसे वर्क करता है, एज अ मैग्नीफाइंग ग्लास, समझ रहे हो बात को। आई पीस जो होता है इस केस में कैसा वर्क करता है, as a magnifying glass work करता है। तो अब यहाँ ध्यान से देखना मैं क्या कर रहा हूँ, किस तरह से इक्वेशन बना रहा हूँ ये। तो आई पीस जो है वो एक मैग्नीफाइंग ग्लास की तरह वर्क कर रहा है। तो आप देखो जरा यहाँ पे कि जो आपका आई पीस है, आई पीस से इमेज, आई पीस के लिए इमेज कहाँ फॉर्म हो रही है, least distance of distinct vision पे फॉर्म हो रही है ना। ये जो डिस्टेंस है यहाँ से, जो अपना केस ही है ना, ये डिस्टेंस डी है ना यहाँ से यहाँ तक की, है कि नहीं है बोलो। यही तो केस आप पढ़ रहे हो ना कि the image, final image is formed at least distance of distinct vision, ठीक है।
Yes sir.
तो final image least distance of distinct vision पे, तो आई पीस का वो केस देखो मैग्निफिकेशन कितनी आती है, ये कौन सा आपने अभी पढ़ा था ना मैग्निफिकेशन फॉर्मूला, जब आपने अभी स्टडी करा था ना हमने, तो उसमें कितना आया था मैग्निफिकेशन जब जो इमेज है वो least distance of distinct vision पे फॉर्म हो रही है, तो क्या था बताओ,
हाँ सर।
बोलो ना भाई।
सर वो एच बाई डी ऐसा कुछ था देखो।
One plus D by F था ना, इतना इजी तो है यार, ये ना one plus D by F, तो one plus D by F आएगा।
हाँ one plus yes sir one plus D by F.
तो ये आई पीस के लिए लिख रहा हूँ मैं, तो ये आई पीस के लिए एम ही लिख देता हूँ, है ना। और ये आ जाएगा आपके पास वन प्लस डी तो ठीक है, और एफ की जगह क्या आएगा, एफ ऑफ आई पीस आ जाएगा। आएगा नहीं आएगा, आई समझ में बात। तो ये आपके पास एम ओ, ये एम ओ आ गया, ये एम ई आ गया, ये एम ओ आ गया, ये एम ई आ गया, ठीक है।
हाँ सर।
यानी कि जो ये डी बाई यू ई है आपका, यहाँ पर ये डी बाई यू ई किसके इक्वल है, one plus D by F E के इक्वल है, है कि नहीं। इससे हम उनको फाइनल formulae, इसका फाइनल formulae आपको निकाल के दिखाते हैं, इसका फाइनल formulae क्या आएगा, ठीक है।
यस सर।
तो ये एम ई तो आ गया अपने पास, तो डी बाई यू ई जो है अपना, इसको हम रिप्लेस कर सकते हैं। आप देखो इसको लेते हैं अपन फ्रॉम इक्वेशन, फ्रॉम इक्वेशन वन। तो फ्रॉम इक्वेशन वन में देखो, फ्रॉम इक्वेशन वन में जो टोटल मैग्निफिकेशन है एम, वो इज इक्वल टू एक्चुअली क्या आ रही है आपके पास, M O into M E आ रही है। एक तो ये ध्यान रखना, ये भी इंपॉर्टेंट formulae है कि टोटल मैग्निफिकेशन कितनी आ जाएगी आपकी, M O into M E आ जाएगी। ये सेकंड formulae, ये थर्ड formulae हो गया आपका, ठीक है। अब मैग्निफिकेशन अगर मैं लिखता हूँ यहाँ से M, if I write M, तो M is equal to M O, M O कितना है आपका, H dash by H है is equal to V zero by U zero है, तो इसको मैं कर देता हूँ V zero divide by U zero, V है ना, V of objective divide by U of objective आ गया। और यहाँ ब्रैकेट में क्या आ जाएगा आपका, one plus D divide by F E, ठीक है। ये होता है मेन formulae जो हमें फाइंड आउट करना था। इसमें अभी भी नहीं है, अभी भी एक स्टेप और करनी है इसमें। पहले तो यहाँ तक आना है आपको, ये आया समझ में, सारे फॉर्मूले इस नंबर में डाल रहा हूँ, ये फोर आ गया, ये फिफ्थ है,
सर मतलब कंबाइंड अगर अपन को कभी भी मैग्निफिकेशन निकालना है तो जितने भी मैग्निफिकेशन हुआ अलग अलग लेंस का उनको मल्टीप्लाई कर दो।
मल्टीप्लाई कर दो। और अभी तो इसका मेन formulae भी आएगा, अभी आया नहीं है, इसके आगे भी थोड़ा सा करना है।
अच्छा। हाँ अपन इक्वल रख सकते हैं ना इसको, H dash by H into D by U को।
हाँ अभी यहाँ तक, हाँ अभी ये बताओ, ये आया समझ में यहाँ तक आपको, ये समझ में आया आपको?
हाँ सर आ गया।
अब देखो इसमें वी नॉट और वी जीरो और यू जीरो, यानी वी ओ और यू ओ जो है इसकी वैल्यू और रखनी है अपन को, वी ओ और यू ओ की। तो देखिए जरा इसका अपना रे डायग्राम देखते हैं, ये रे डायग्राम देखो, यू ओ क्या है, यू ओ के लिए क्या करेंगे, ऐसा करते हैं नेक्स्ट पेज पे चलते हैं, तो स्पेस की थोड़ा इशू रहेगा, नेक्स्ट पेज पे आ जाते हैं। तो अल्टीमेटली अपने पास एक formulae आ गया मैग्निफिकेशन का, और वो मैग्निफिकेशन का formulae है m is equal to V of objective divide by U of objective, और ये हो गया one plus D divide by F E, है ना। ये formulae है, इसको नंबर भी आपने दे रखा है, फिफ्थ नंबर दे रखा है, तो फिफ्थ नंबर कर दिया, फिफ्थ नंबर। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है आपको, ठीक है। अब देखो वी, सबसे पहले यू नॉट देखो, यू नॉट ये रहा यू, यानी कि यू ऑफ ऑब्जेक्ट, यानी कि जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस जो है वो ऑब्जेक्टिव से है ना, वो यू ओ बता रखी है आपने, ठीक है। तो ये इसमें हम क्या कंडीशन ले रहे हैं, इसमें ये कंडीशन ले रहे हैं कि that the object is placed very near to focus of a objective, ये कंडीशन है, ठीक है। मैं आपको यहाँ राइट डाउन भी कर रहा हूँ कि द the object is placed very very near, ठीक है, वेरी नियर टू, ठीक है, the object is placed very near to focus, focus of a, focus of a objective, focus of a objective, so that, so that, क्योंकि ये इसके बहुत पास में वेरी नियर रखा हुआ है, ठीक है, ये बहुत पास रखा हुआ है इसके, तो हम ये कह सकते हैं कि ये let's we, let's assume that the object is at very near to focus, यानी ये डिस्टेंस जो हो रही है वो ऑलमोस्ट बराबर है, यानी ओ से लेके बी तक की और ओ से लेके एफ जीरो तक की ऑलमोस्ट बराबर है। तो ऑलमोस्ट बराबर है तो मतलब हम ये कह सकते हैं कि भाई जो यू ओ है, यू ऑफ ऑब्जेक्टिव है, वो ऑलमोस्ट इक्वल टू जो होगा वो क्या होगा, फोकल, इसकी फोकल लेंथ के बराबर हो जाएगा, हो जाएगा नहीं हो जाएगा, ठीक है। कंडीशन है, ध्यान रखनी है आपको। अब बाय साइन कन्वेंशन, जो बाय साइन कन्वेंशन है तो इसका साइन क्या आएगा, नेगेटिव में आएगा, तो यहाँ पर आप नेगेटिव लगा देना, तो U O is equal to, यानी U for objective is equal to focal length of objective आ जाएगा अप्रोक्सीमेटली इक्वल। तो एक तो कंडीशन ये है हमारे पास, ठीक है, ये तो पहली बात मैंने आपको बताई। अब सेकंड थिंग क्या है इसमें, जो सेकंड थिंग क्या है, सेकंड थिंग ये है कि आप क्या चाहते हो कि जो ये जो पहला वाला जो ऑब्जेक्टिव है ना, ऑब्जेक्टिव से जो इमेज बने वो कहाँ बननी चाहिए, यानी इसके पास बननी चाहिए, मानते हो ना इसको, तो इसके जितनी पास हो सके, ताकि, ताकि जो भी ये है, ये, ये जो अपनी इमेज बनी है ए डैश बी डैश, जब ये इसके लिए ऑब्जेक्ट का काम करे तो ये बड़ी कंफर्टेबली क्या है between focus of eyepiece and optical centre of eyepiece में आ जाए।
हाँ सर।
तो ये जितना हो सके इधर बने और इधर, यानी ये वी ओ की वैल्यू जो है वो ऑलमोस्ट वी ओ की value is very large as compare to this U E, V O is very large as compare to U E. बात समझ में आ रही है आपको? ठीक है, समझ में आ रहा है।
हाँ सर।
हम चाहते हैं कि ये जो इमेज बन रही है ए डैश बी डैश, ये बने very near to, very near to eyepiece, ठीक है। हम ये चाहते हैं कि the, the image, the image A dash B dash should, should be form, should be form very near to, very near to eyepiece, very near to eyepiece. समझ रहे हो बात को जो मैं कह रहा हूँ? तो कहने का मतलब ये है कि अभी हमने क्या बात करी थी, हमने बात करी थी कि ये जो जब चालू हुआ टॉपिक है compound microscope में क्या होता है, ट्यूब होते हैं, ट्यूब के दो सिरे होते हैं, उन सिरे में इनको जो है एक सिरे पर आईपीस लगा होता है, एक सिरे पर ऑब्जेक्टिव लगा होता है। समझ रहे हो बात को? तो अगर ये वी ओ जो है वो डिस्टेंस क्या है, दोनों लेंस के बीच की डिस्टेंस हो जाएगी ना, नहीं होएगी?
भाई यू ई बहुत छोटा है, ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल है as compare to the value of VO.
हाँ sir.
तो क्या होगा, ये दोनों लेंसेज के बीच की जो डिस्टेंस है वो वीओ हो जाएगी, और दोनों लेंस जो है वो ट्यूब के एंड पे लगे हुए हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि भाई जो वीओ है वो अप्रोक्सीमेटली जो लेंथ ऑफ ट्यूब के बराबर है। जो आपका ये माइक्रो, जो हम स्टडी कर रहे हैं compound_microscope, ये इसके एल के बराबर है, ठीक है। तो length of tube of microscope, microscope की जो ट्यूब है उसकी लेंथ एल के बराबर है। तो इसलिए जो आपका इक्वेशन है, इक्वेशन है जो आपकी from equation five, from equation five, five number की इक्वेशन को अपन लेते हैं, तो अब फाइनल हमारे पास फॉर्मूला आ जाएगा मैग्निफिकेशन का, जो जिनसे हमारे प्रॉब्लम सॉल्व होगी, आ जाएगा minus L divide by F of objective, ठीक है, one plus D divide by F E, ठीक है, one plus D divide by F E. तो ये फाइनल फॉर्मूला आएगा। और ये फॉर्मूला कब है, when your, when your final image is formed at, when final image is formed at where, sixth formula, when final image is formed at, बोलो भाई, least distance of distinct vision, distinct vision, ठीक है ना।
Least distance of distinct vision. <laughs> दोनों ने साथ में बोला।
हाँ पूरा बोलना पड़ेगा, हाँ हाँ, ये ऐसे डेरिवेशंस करते करते आ केस टू ले लेते हैं। केस टू क्या होगा, व्हेन,
सर टाइम हो जाएगा फिर, अपन को बहुत टाइम लग गया था।
अरे देखो तो सही, इसको तो शॉर्ट में डिराइव कराऊँगा। When image formed, when final image, ये ध्यान रखना, मैं वर्ड भूल गया इसमें, फाइनल इमेज लिखना पड़ेगा। When final image, when final image, when final image formed at infinity, at infinity. अब फाइनल इमेज जो है वो आपकी इन्फिनिटी पे फॉर्म हो रही है। तो अब देखो total magnification M is equal to क्या आता है, ये होती है M O into M E होता है, होता है नहीं होता। अब एम ओ तो आपने सॉल्व कर लिया, अरे भाई पहले वाले पे क्या फर्क पड़ रहा है, पहले वाले पे क्या फर्क पड़ रहा है, पहले वाला तो पहले यहाँ बना रहा था, अब, अब अगर तुमको इन्फिनिटी पे दूसरे वाले ये जो आई पीस है इससे इमेज इन्फिनिटी पे चाहिए तो पहले जो फर्स्ट आपका ऑब्जेक्टिव है वो इमेज कहाँ पर बनाएगा बताओ मुझे, कहाँ बनाएगा? पहले वाला जो ऑब्जेक्टिव है उस, अरे मैं कह रहा हूँ अब आपकी फाइनल इमेज इन्फिनिटी पे बननी चाहिए, तो फाइनल इमेज इन्फिनिटी पे कब बनेगी, जब ये आपका ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव हाँ ए डैश, ए डैश बी डैश कहाँ बने, आई पीस के फोकस पे बने ऑब्वियसली।
सर एक बार वापस। हाँ सर। तब वो सर जब ऑब्जेक्टिव का जो इमेज बनेगा ना वो फोकस पे बनेगा दूसरे वाले के।
तो रे डायग्राम में जरूर चेंज होने वाला है। यहाँ पर आप देखो तो देखो ये एल जो एल अपॉन एफ ये आ रहा है minus L upon F zero, इस पे तो कोई फर्क पड़ेगा ही नहीं। यानी अगर मैं इसकी ये बात करें तो ये तो minus L upon F zero ही रहेगा, इस पे क्या फर्क पड़ रहा है। अब मुझे बताओ आई पीस जो है, आई पीस अभी भी मैग्नीफाइंग ग्लास की तरह काम कर रहा है, और आई पीस मैग्नीफाइंग ग्लास की तरह काम कर रहा है और इमेज बन रही है इन्फिनिटी पे, तो इस आई पीस का मैग्निफिकेशन कितना होता है बोलो?
कितना होता है?
इन्फिनिटी।
अरे यार पहला केस नहीं पढ़ा क्या आपने? केस नहीं पढ़ा क्या, भूल गई क्या?
अरे वो सर फॉर्मूला थोड़ी याद होंगे अभी।
मैंने क्या बोला था याद रखना? अरे दो तो, दो तो याद रखना है।
D by F one plus D by F ये थोड़ी है सर, ये तो लीस्ट डिस्टेंस पे है।
ये वन प्लस डी बाय एफ है और ये वही कह रहा हूँ, ये डी बाय एफ है, दो ही तो याद रखने हैं, ठीक है।
हाँ डी बाय एफ
तो आपके यहाँ पर एम ऑफ आई पीस कितना आ जाएगा, यहाँ पर डी बाय एफ आ जाएगा, डी बाय एफ आ जाएगा। ये बन गया इसका मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला डिराइव हो गया। लो आई बात समझ में? हाँ रे डायग्राम जरूर आपको, अब रे डायग्राम बनाओगे तो रे डायग्राम में आपको करना पड़ेगा, उसको कहाँ फॉर्म कर देना, हम्म तो फॉर्म कर देना आप फोकस पे, ठीक है, और उससे बन जाएगा रे डायग्राम।
फोकस पर।
तो ये इसकी जो है आएगी minus L by F, F of objective into D by F of eyepiece, eyepiece है ना ये, एफ ऑफ क्या आ जाएगा, आई पीस आ जाएगा। आया समझ में? ये simple microscope के केस है।
हाँ सर।
कितना टाइम है जो, कितना टाइम है अभी इसका रे डायग्राम बना लेंगे ना,
सर पाँच बज गई, पाँच मिनट ही बचे।
रे डायग्राम बना लें इसका,
आप बना लो सर, या तो सर या तो
मेरे पास तो बना हुआ है। चलो ठीक है फिर।
अच्छा बना हुआ है, नहीं तो फिर ऐसा करेंगे ना सर, नेक्स्ट क्लास में इसको थोड़ा कर लेंगे ना, पंद्रह बीस मिनट।
हाँ।